श्री Krishna किस प्रकार द्रौपदी को ढांढस बंधाते हैं। इतने समय बाद द्रौपदी का आज दुख छलक आया। जानते हैं आगे क्या हुआ? भगवान श्री Krishna बोले, राजन, यदि मैं पहले द्वारका में या उसके निकट होता तो आप इस भारी संकट में नहीं पड़ते। दुर्जयवीर, अंबिका नंदन धृतराष्ट्र, राजा दुर्योधन तथा अन्य कौरवों के बिना बुलाए भी मैं उस द्यूत सभा में आता और जुए के अनेक दोष दिखाकर उसे रोकने की चेष्टा करता। प्रभु, मैं आपके लिए भीष्म, द्रोण, कृप, बाह्लीक तथा राजा धृतराष्ट्र को बुलाकर कहता, कुरुवंश के महाराज, आपके पुत्रों को जुआ नहीं खेलना चाहिए। राजन, मैं द्यूत सभा में जुए के उन दोषों को स्पष्ट रूप से बताता जिनके कारण आपको अपने राज्य से वंचित होना पड़ा तथा जिन दोषों ने पूर्व काल में वीरसेन पुत्र महाराज नल को राज सिंहासन से च्युत किया। नरेश्वर, जुआ खेलने से सहसा ऐसा सर्वनाश उपस्थित हो जाता है जो कल्पना में भी नहीं आ सकता। इसके सिवा उससे सदा जुआ खेलने की आदत बन जाती है। ये सब बातें मैं ठीक ठीक बता रहा हूं। स्त्रियों के प्रति आसक्ति, जुआ खेलना, शिकार खेलने का शौक और मद्यपान, ये चार प्रकार के भोग कामना जनित दुख बताए गए हैं, जिनके कारण मनुष्य अपने धन ऐश्वर्य से भ्रष्ट हो जाता है। शास्त्रों के निपुण विद्वान यदि परिस्थितियों में इन चारों को निंदनीय मानते हैं, परंतु द्यूत क्रीड़ा को तो जुए के दोष जानने वाले लोग विशेष रूप से निंदनीय समझते हैं। जुए से एक ही दिन में सारे धन का नाश हो जाता है। साथ ही द्यूत खेलने से उसके प्रति आसक्ति होनी निश्चित है। समस्त भोग पदार्थों का बिना भोगे ही नाश हो जाता है और बदले में केवल कटुवचन सुनने को मिलते हैं। कुरुनंदन, ये तथा और भी बहुत से दोष हैं जो द्यूत के प्रसंग से कटु परिणाम उत्पन्न करने वाले हैं। महाबाहो, मैं धृतराष्ट्र से मिलकर जुए के ये सभी दोष बतलाता। कुरुवर्धन, मेरे इस प्रकार समझाने बुझाने पर यदि वे मेरी बात मान लेते तो कौरवों में शांति बनी रहती और धर्म का भी पालन होता। राजेंद्र, भरत श्रेष्ठ, यदि वे मेरे मधुर एवं हितकर वचन को सुनकर उसे ना मानते तो मैं उन्हें बलपूर्वक रोक देता। यदि यहाँ सुहृद नामधारी शत्रु अन्याय का आश्रय ले इस धृतराष्ट्र को साथ देते तो मैं उन सभासद जुआरियों को मार डालता।
कुरुश्रेष्ठ, मैं उन दिनों अनर्थ देश में नहीं था, इसलिए आप लोगों पर यह द्यूतजनित संकट आ गया। कुरुप्रवर पांडुनंदन, जब मैं द्वारका में आया तब सात्यकी से आपके संकट में पड़ने का यथावत समाचार सुना। राजेंद्र, ये सुनते ही मेरा मन अत्यंत उद्विग्न हो उठा और प्रजेश्वर, मैं तुरंत ही आपके मिलने के लिए चला आया। भरत कुलभूषण, अहो, आप सब लोग बड़ी कठिनाई में पड़ गए हैं। मैं तो आपको सब भाइयों सहित विपत्ति के समुद्र में डूबा हुआ देख रहा हूँ। युधिष्ठिर ने कहा, वृष्णिकुल को आनंदित करने वाले श्री Krishna, जब द्यूत क्रीड़ा का आयोजन हो रहा था उस समय तुम द्वारका में क्यों अनुपस्थित थे? उन दिनों तुम्हारा निवास कहाँ था और उस प्रवास के द्वारा तुमने कौन सा कार्य सिद्ध किया? श्री Krishna ने कहा, भरतवंश शिरोमणि कुरुकुल भूषण, मैं उन दिनों शालव के सोम नामक नगराकार विमान को नष्ट करने के लिए गया हुआ था। इसका क्या कारण था वह बतलाता हूं, सुनिए। भरत श्रेष्ठ, आपके राजसूय यज्ञ में अग्र पूजा के प्रश्न को लेकर जो क्रोध के वशीभूत हो, इस कार्य को नहीं सह सका और इसलिए जिस दुरात्मा महातेजस्वी, महाबाहु एवं महायशस्वी दमघोषण नंदन वीर राजा शिशुपाल को मैंने मार डाला, उसकी मृत्यु का समाचार सुनकर शालव प्रचंड रोष से भर गया। भारत, मैं तो यहाँ हस्तिनापुर में था और हम लोगों से धूनी द्वारकापुरी में वह जा पहुंचा। राजन, वहां वृष्णिवंश के श्रेष्ठ कुमारों ने उसके साथ युद्ध किया। वह इच्छानुसार चलने वाले सोम नामक विमान पर बैठकर आया और क्रूर मनुष्य की भांति यादवों की हत्या करने लगा। उस खोटी बुद्धि वाले शालव ने वृष्णिवंश के बहुतेरे बालकों का वध करके नगर के सब बगीचों को उजाड़ डाला। महाबाहो, उसने यादवों से पूछा, वह वृष्णिकुल कलंक मंदात्मा वसुदेव पुत्र वासुदेव कहाँ है? उसे युद्ध की बड़ी इच्छा रहती है, आज उसके घमंड को मैं चूर चूर कर दूंगा। अनर्थ निवासों, सच सच बतला दो, वह कहाँ है? जहां होगा वहीं जाऊंगा और कंस तथा केशी का संहार करने वाले उस Krishna को मारकर ही लौटूंगा। मैं अपने अस्त्र शस्त्र को छूकर सत्य की सौगंध खाता हूं, अब Krishna को मारे बिना नहीं लौटूंगा। सौभ विमान का स्वामी शालव संग्राम भूमि में मेरे साथ युद्ध की इच्छा रखकर चारों ओर दौड़ता और सबसे यही पूछता था, वह कहाँ है, कहाँ है?
राजन, साथ ही वह यह भी कहता था कि आज उस नीच पापाचारी और विश्वासघाती Krishna को शिशुपाल वध के अमर्ष के कारण मैं यमलोक भेज दूंगा। उस पापी ने मेरे भाई राजा शिशुपाल को मार डाला, अतः मैं भी उसका वध करूंगा। मेरा भाई शिशुपाल अभी छोटी अवस्था का था, दूसरे वह राजा था, तीसरे युद्ध के मुहाने पर खड़ा नहीं था, चौथे असावधान था। ऐसी दशा में उस वीर की जिसने हत्या की, उस जनार्दन को मैं अवश्य मारूंगा। कुरुनंदन महाराज, इस प्रकार शिशुपाल के लिए विलाप करके मुझ पर आक्षेप करता हुआ वह इच्छानुसार चलने वाले सौभा विमान द्वारा आकाश में ठहरा हुआ था। कुरुश्रेष्ठ, यहाँ से द्वारका जाने पर मैंने मार्तिकावत देश के निवासी दुष्टात्मा एवं दुर्बुद्धि राजा शाल्व ने मेरे प्रति जो दुष्टतापूर्ण बर्ताव किया था, आक्षेपपूर्ण बातें कही थी, वह सब कुछ सुना। कुरुनंदन, तब मेरे मन में रोष से व्याकुलता उत्पन्न हुई। राजन, फिर मन ही मन कुछ निश्चय करके मैंने शाल्व के वध का विचार किया। कुरुप्रवर पृथ्वीपते, उसने आनर्त देश में जो महान संहार मचा रखा था, वह मुझ पर जो आक्षेप करता था तथा उस पापाचारी का घमंड जो बहुत बढ़ गया था, वह सब सोचकर मैं सौभ नगर का नाश करने के लिए प्रस्थित हुआ। मैंने सब ओर उसकी खोज की तो वह मुझे समुद्र के एक द्वीप में दिखाई दिया। नरेश्वर, तदनंतर मैंने पांचजन्य शंख बजाकर शाल्व को समर भूमि में बुलाया। स्वयं भी युद्ध के लिए उपस्थित हुआ। वहां सौभ निवासी दानवों के साथ दो घड़ी तक मेरा युद्ध हुआ और मैंने सबको वश में करके पृथ्वी पर मार गिराया। महाबाहु, यही कार्य उपस्थित हो गया था जिससे मैं उस समय ना आ सका। लौटने पर ज्यों ही सुना कि हस्तिनापुर में दुर्योधन की उद्दंडता के कारण जुआ खेला गया और पांडव उसमें सब कुछ हारकर वन को चले गए, तब अत्यंत दुख में पड़े हुए आप लोगों को देखने के लिए मैं तुरंत यहाँ चला आया। युधिष्ठिर ने कहा, महाबाहो वसुदेव नंदन महामते, तुम सौभ विमान के नष्ट होने का समाचार विस्तार पूर्वक कहो। मैं तुम्हारे मुख से इस प्रसंग को सुनते सुनते तृप्त नहीं हो रहा हूं। भगवान श्री Krishna बोले, महाबाहो नरेश्वर भरत श्रेष्ठ, श्रुतश्रवा के पुत्र शिशुपाल के मारे जाने का समाचार सुनकर शाल्व ने द्वारकापुरी पर चढ़ाई की।
पांडुनंदन उस दुष्टात्मा शालव ने सेना द्वारा द्वारकापुरी की सब ओर से घेर लिया। वह स्वयं आकाशचारी विमान सौंप पर व्यूह रचना पूर्वक विराजमान हो रहा था। उसी पर रहकर राजा शालव द्वारकापुरी के लोगों से युद्ध करता। वहां भारी युद्ध छिड़ा हुआ था और उसमें सभी दिशाओं के अस्त्र शस्त्रों से प्रहार हो रहा था। द्वारकापुरी में सब ओर पताकाएं फहरा रही थी। ऊंचे ऊंचे गोपुर वहां चारों दिशाओं में सुशोभित थे। जगह जगह सैनिकों के समुदाय युद्ध के लिए प्रस्तुत थे। सैनिकों के आत्मरक्षा पूर्वक युद्ध की सुविधा के लिए स्थान स्थान पर बुर्ज बने हुए थे। युद्धोपयोगी यंत्र वहां बिठाए गए थे तथा सुरंग द्वारा नए नए मार्ग निकालने के काम में भी बहुत से लोग जुटे हुए थे। सड़कों पर लोहे के विषाक्त कांटे अदृश्य रूप से बिछाए गए थे। अटालिकाओं और गोपुरों में पर्याप्त अन्न का संग्रह किया गया था। शत्रु पक्ष के प्रहारों को रोकने के लिए जगह जगह मोर्चेबंदी की गई थी। शत्रुओं के चलाए हुए जलते गोले और अलात अर्थात प्रज्वलित लोहमय शस्त्र को भी विफल करके नीचे गिरा देने वाली शक्तियां सुसज्जित थी। अस्त्रों से भरे हुए मिट्टी और चमड़े के असंख्य पात्र रखे हुए थे। भरत श्रेष्ठ ढोल, नगारे और मृदंग आदि जुझाऊ बाजे भी बज रहे थे। राजन, तोमर, अंकुश, शतघनी, लांगल, भूषुंडी, पत्थर के गोले, अन्य अन्य अस्त्र शस्त्र, फरसे, बहुत से सुदृढ़ ढालें और गोला बारूद से भरी हुई तोपें यथास्थान तैयार रखी गई थी। भरत कुलभूषण शास्त्रोक्त विधि से द्वारकापुरी को रक्षा के लिए एकदम तैयार था। कुरुश्रेष्ठ, शत्रुओं का सामना करने में समर्थ गद, sambh और उद्धव आदि अनेक वीर पुरुष नाना प्रकार के बहुसंख्यक रथों द्वारा पुरी की रक्षा में दत्तचित थे, जो अत्यंत विख्यात कुलों में उत्पन्न थे तथा युद्ध के अवसरों पर जिनके बल वीर्य का परिचय मिल चुका है, ऐसे वीर रक्षक मध्यम गुल्म अर्थात नगर के मध्यवर्ती दुर्ग में स्थित हो पुरी की पूर्णतः रक्षा कर रहे थे। सबको प्रमाद से बचाने वाले उग्रसेन और उद्धव आदि ने शत्रुओं के गुल्मों को नष्ट करने की शक्ति रखने वाले घुड़सवारों के हाथ में झंडे देकर समूचे नगर में यह घोषणा करा दी थी कि किसी को भी मद्यपान नहीं करना चाहिए, क्योंकि मदिरा से उन्मत्त हुए लोगों पर राजा शालव घातक प्रहार कर सकते हैं। यह सोचकर वृष्णि और अंधकवंश के सभी योद्धा पूरी सावधानी के साथ युद्ध में डटे हुए थे।
धन संग्रह की रक्षा करने वाले यादवों ने आनर्त देशीय नटों, नर्तकों और गायकों को शीघ्र ही नगर से बाहर कर दिया था। कुरुनंदन द्वारकापुरी में आने के लिए जो पुल मार्ग में पड़ते थे, वे सब तोड़ दिए गए थे। नौकाएँ रोक दी गई थी और खाइयों में कांटे बिछा दिए गए थे। कुरुश्रेष्ठ द्वारकापुरी के चारों ओर, एक कोस तक के चारों ओर के कुएँ इस प्रकार जलशून्य कर दिए गए थे, मानो भाड़ हो, और उतनी दूर की भूमि भी लोहकंटक आदि से व्याप्त कर दी गई थी। निष्पाप नरेश, द्वारका का एक तो स्वभाव से ही दुर्गम में सुरक्षित और अस्त्र शस्त्रों से संपन्न होना, तथापि उस समय इसकी विशेष व्यवस्था कर दिया जाना। भरतश्रेष्ठ, द्वारका नगर इंद्र भवन की भांति ही सुरक्षित, सुगुप्त और संपूर्ण आयुधों से भरा पूरा था। राजन सौभ निवासियों के साथ युद्ध होते समय वृष्णि और अंधकवंशी वीरों के उस नगर में कोई भी राजमुद्रा के बिना ना तो बाहर निकल सकता था, ना बाहर से नगर के भीतर ही प्रवेश कर सकता था। कुरुनंदन राजेंद्र, वहाँ प्रत्येक सड़क और चौराहे पर बहुत से हाथी सवार और घुड़सवारों से युक्त विशाल सेना उपस्थित रहती थी। महाबाहु, उस समय सेना के प्रत्येक सैनिक को पूरा पूरा वेतन और भत्ता चुका दिया गया था। सबको नए नए हथियार और पोशाकें दी गई थी और उन्हें विशेष पुरस्कार आदि देकर उनका प्रेम और विश्वास प्राप्त कर लिया गया था। कोई भी सैनिक ऐसा नहीं था जिसे सोने चांदी के सिवा तांबे आदि वेतन के रूप में दिया जाता हो अथवा जिसे समय पर न वेतन प्राप्त हुआ हो। किसी भी सैनिक को दयावश सेना में भर्ती नहीं किया गया था तथा कोई भी ऐसा न था जिसका पराक्रम बहुत दिनों से देखा न गया हो। कमल नयन राजन, जिसमें बहुत से दक्ष मनुष्य निवास करते थे, उस द्वारका नगरी की रक्षा के लिए इस प्रकार की व्यवस्था की गई थी। वह राजा उग्रसेन के द्वारा भलीभांति सुरक्षित थी। राजेंद्र, सौभा विमान का स्वामी राजा शाल्व अपनी बहुत बड़ी सेना के साथ, जिसमें हाथी सवारों तथा पैदलों की संख्या अधिक थी, द्वारकापुरी पर चढ़ाया और उसके निकट आकर ठहरा। जहाँ अधिक जल से भरा हुआ जलाशय था, वहीं समतल भूमि में उसकी सेना ने पड़ाव डाला। उसमें हाथी सवार, घुड़सवार, रथी और पैदल चारों प्रकार के सैनिक थे। स्वयं राजा शाल्व उसका संरक्षक था। शमशान भूमि, देव मंदिर, बांबी और चैत्य वृक्ष को छोड़कर सभी स्थानों में उसकी सेना फैलकर ठहरी हुई थी।
सेनाओं के विभाग पूर्वक पड़ाव डालने से सारे रास्ते घिर गए थे। राजन शालव के शिविर में प्रवेश करने का कोई मार्ग नहीं रह गया था। नरश्रेष्ठ राजा शालव की वह सेना सब प्रकार के आयुधों से संपन्न, संपूर्ण अस्त्र शस्त्रों के संचालन में निपुण, रथ, हाथी और घोड़ों से भरी हुई तथा पैदल सिपाहियों और ध्वजा पताकाओं से व्याप्त थी। उसका प्रत्येक सैनिक हृष्टपुष्ट एवं बलवान था। सब में वीरोचित लक्षण दिखाई देते थे। उस सेना के सिपाही विचित्र ध्वजा तथा कवच धारण करते थे। उनके रथ और धनुष भी विचित्र थे। कुरुनंदन द्वारका के समीप उस सेना को ठहराकर राजा शलभ ने उसे वेगपूर्वक द्वारका की ओर बढ़ाया। मानो पक्षीराज गरुड़ अपने लक्ष्य की ओर उड़े जा रहे हों। शालवराज की उस सेना को आती देख उस समय वृष्णिकुल को आनंदित करने वाले कुमार नगर से बाहर निकलकर युद्ध करने लगे। कुरुनंदन शालवराज के उस आक्रमण को वे सहन न कर सके। चारुदेशन, sambh और महारथी प्रद्युम्न ये सब कवच, विचित्र आभूषण तथा ध्वजा धारण करके रथों पर बैठकर शालवराज के अनेक श्रेष्ठ योद्धाओं के साथ भिड़ गए। हर्ष में भरे हुए sambh ने धनुष धारण करके शाल्व के मंत्री तथा सेनापति क्षेम वृद्धि के साथ युद्ध किया। भरत श्रेष्ठ जामवती कुमार ने उसके ऊपर भारी बाण वर्षा की, मानो इंद्र जल की वर्षा कर रहे हों। महाराज सेनापति क्षेम वृद्धि ने sambh की उस भयंकर बाण वर्षा को हिमालय की भांति अविचल रहकर सहन किया। राजेंद्र तदनंतर क्षेम वृद्धि ने स्वयं भी sambh के ऊपर माया निर्मित बाणों की भारी वर्षा प्रारंभ की। sambh ने उस मायामय बाण जाल को माया से ही छिन्न भिन्न करके क्षेम वृद्धि के रथ पर सहस्त्रों बाणों की झड़ी लगा दी। sambh ने सेनापति क्षेम वृद्धि को अपने बाणों से घायल कर दिया। वह sambh की बाण वर्षा से पीड़ित हो शीघ्रगामी अश्वों की सहायता से युद्ध का मैदान छोड़कर भाग खड़ा हुआ। शालव के क्रूर सेनापति क्षेम वृद्धि के भाग जाने पर वेगवान नामक बलवान दैत्य ने मेरे पुत्र पर आक्रमण किया। राजेंद्र वृष्णिवंश का भार वहन करने वाला वीर sambh वेगवान के वेग को सहन करते हुए धैर्यपूर्वक उसका सामना करने लगा। कुंती नंदन सत्य पराक्रमी वीर sambh ने अपनी वेगशालिनी गदा को बड़े वेग से घुमाकर वेगवान दैत्य के सिर पर दे मारा।
राजन उस गदा से आहत होकर वेगवान इस प्रकार पृथ्वी पर गिर पड़ा, मानो जीर्ण जड़ वाला पुराना वृक्ष हवा की वेग से टूटकर धाराशायी हो गया हो। गदा से घायल हुए उस वीर महादैत्य के मारे जाने पर मेरा पुत्र sambh शाल्व की विशाल सेना में घुसकर युद्ध करने लगा। महाराज चारुदेशन के साथ महारथी एवं महान धनुर्धर विविंध्य नामक दानव शाल्व की आज्ञा से युद्ध कर रहा था। राजन तदनंतर चारुदेशन और विविंध्य में वैसा ही भयंकर युद्ध होने लगा जैसा पहले इंद्र और वृत्रासुर में हुआ था। वे दोनों एक दूसरे पर कुपित हो बाणों से परस्पर आघात कर रहे थे और महाबली सिंहों की भांति जोर जोर से गर्जना कर रहे थे। तदनंतर रुक्मणी नंदन चारुदेशन ने अग्नि और सूर्य के समान तेजस्वी शत्रुनाशक बाण को महान अर्थात दिव्य अस्त्र से अभिमंत्रित करके अपने धनुष पर संघान किया। राजन, तत्पश्चात मेरे उस महारथी पुत्र ने क्रोध में भरकर विविंध्य पर वह बाण चलाया। उसके लगते ही विविंध्य प्राण शून्य होकर धरती पर गिर पड़ा। विविंध्य को मारा गया और सेना को तहस नहस हुई देख शाल्व इच्छानुसार चलने वाले सौभ विमान पर फिर वहां आया। महाबाहु नरेश्वर उस समय सौभ विमान पर बैठे हुए शाल्व को देखकर द्वारका की सारी सेना भय से व्याकुल हो उठी। महाराज कुरुनंदन तब प्रद्युम्न ने निकलकर आनर्तवासी उस सेना को धीरज बंधाया और इस प्रकार कहा, यादवों, आप सब लोग चुपचाप खड़े रहें और मेरे पराक्रम को देखें। मैं किस प्रकार युद्ध में राजा शाल्व के सहित सौ विमान को गति को रोक सकता हूं। यदुवंशी, मैं अपने धनुर्दंड से छूटे हुए लोहे के सर्पतुल्य बाणों द्वारा सौपति शाल्व की सेना को अभी नष्ट किए देता हूं। आप धैर्य धारण करें, भयभीत ना हो। सौभराज अभी नष्ट हो रहे हैं। दुष्टात्मा शाल्व मेरा सामना होते ही सौ विमान सहित नष्ट हो जाएगा। वीर पांडुनंदन, हर्ष में भरे हुए प्रद्युम्न के ऐसा कहने पर वह सारी सेना स्थिर हो गई और पूर्ववत प्रसन्नता और उत्साह के साथ युद्ध करने लगी। भगवान श्री Krishna कहते हैं, भरत श्रेष्ठ यादवों से ऐसा कहकर रुक्मणी नंदन प्रद्युम्न एक सुवर्णमय रथ पर आरूढ़ हुए, जिसमें बख्तर पहनाए हुए घोड़े उपस्थित थे। उन्होंने अपनी मकर चिन्हित ध्वजा को ऊंचा किया, जो मुंह बाए हुए काल के समान प्रतीत होती थी। उनके रथ के घोड़े ऐसे चलते थे मानो आकाश में उड़े जा रहे हों।
ऐसे अश्वों से जुते हुए रथ के द्वारा महाबली प्रद्युम्न ने शत्रुओं पर आक्रमण किया। वे अपने श्रेष्ठ धनुष को बारंबार खींचकर उसकी टनकार फैलाते हुए आगे बढ़े। उन्होंने पीठ पर तरकस और कमर में तलवार बांध ली थी। उनमें शौर्य भरा था और उन्होंने गोह के चमड़े के बने हुए दस्ताने पहन रखे थे। वे अपने धनुष को एक हाथ से दूसरे हाथ में ले लिया करते थे। उस समय वह धनुष बिजली के समान चमक रहा था। उन्होंने उस धनुष के द्वारा सौ विमान में रहने वाले समस्त दैत्यों को मूर्छित कर दिया। वे बार बार धनुष को खींचते, उस पर बाण रखते और उसके द्वारा शत्रु सैनिकों को युद्ध में मार डालते थे। उनकी उक्त क्रियाओं में किसी को थोड़ा सा भी अंतर नहीं दिखाई देता था। उनके मुख का रंग तनिक भी नहीं बदला था। उनके अंग भी विचलित नहीं होते थे। सपोर गर्जना करते हुए प्रद्युम्न का उत्तम एवं अद्भुत बल पराक्रम सूचक सिंहनाद सब लोगों को सुनाई देता था। शालव की सेना के ठीक सामने प्रद्युम्न के श्रेष्ठ रथ पर उनकी उत्तम ध्वजा फहराती हुई शोभा पा रही थी। उस ध्वजा के सुवर्णमय दंड के ऊपर सब तिमी नामक जल जंतुओं का प्रमथन करने वाले मुंह एक मगरमच्छ का चिन्ह था। वह शत्रु सैनिकों को अत्यंत भयभीत कर रहा था। नरश्रेष्ठ तदनंतर शत्रुहंता प्रद्युम्न तुरंत आगे बढ़कर राजा शालव के साथ युद्ध करने की इच्छा से उसी की ओर दौड़े। कुरुकुल तिलक उस संग्राम में वीर प्रद्युम्न के द्वारा किया हुआ वह आक्रमण क्रुद्ध हुआ राजा शालव न सह सका। शत्रु की राजधानी पर विजय पाने वाले शालव ने रोष एवं बल के मत से उन्मत्त हो इच्छानुसार चलने वाले विमान से उतरकर प्रद्युम्न से युद्ध आरंभ किया। शालव और वृष्णिवंशी वीर प्रद्युम्न में बलि और इंद्र के समान घोर युद्ध होने लगा। उस समय सब लोग एकत्र होकर उन दोनों का युद्ध देखने लगे। वीर शालव के पास सुवर्ण भूषित मायामय रथ था। वह रथ ध्वजा, पताका, अनुकर्ष, हर्षा अर्थात रथ के नीचे पहिए के ऊपर करघा आने वाले कान और तरकस से युक्त था। प्रभु, कुरुनंदन, श्रीमान महाबली शालव ने उस श्रेष्ठ रथ पर आरूढ़ हो प्रद्युम्न पर बाणों की वर्षा आरंभ की। तब भी प्रद्युम्न युद्ध भूमि में अपनी भुजाओं के वेग से शालव को मोहित करते हुए उसके ऊपर शीघ्रतापूर्वक बाणों की बौछार करते रहे। सौभ विमान का स्वामी राजा शालव युद्ध में प्रद्युम्न के बाणों से घायल होने पर यह सहन नहीं कर सका। अमर्ष में भर गया और मेरे पुत्र पर प्रज्वलित अग्नि के समान तेजस्वी बाण छोड़ने लगा।
महाबली प्रद्युम्न ने उन बाणों को आते ही काट गिराया। तत्पश्चात शालव ने मेरे पुत्र पर और भी बहुत से प्रज्वलित बाण छोड़े। राजेंद्र शालव के बाणों से घायल होकर रुक्मणी नंदन प्रद्युम्न ने तुरंत ही उस युद्ध भूमि में शालव पर एक ऐसा बाण चलाया जो मर्मस्थल को विदीर्ण कर देने वाला था। मेरे पुत्र के चलाए हुए इस बाण ने शालव के कवच को छेद कर उसके हृदय को बींध डाला। इससे वह मूर्छित होकर गिर पड़ा। वीर शालवराज के अचेत होकर गिर जाने पर उसकी सेना के समस्त दानवराज पृथ्वी को विदीर्ण करके पाताल में पलायन कर गए। पृथ्वीपते उस समय सौ विमान का स्वामी राजा शालव जब संज्ञा शून्य होकर धराशायी हो गया, तब उसकी समस्त सेना में हाहाकार मच गया। कुरुश्रेष्ठ तत्पश्चात जब चेत हुआ, तब महाबली शालव सहसा उठकर प्रद्युम्न पर बाणों की वर्षा करने लगा। शालव के उन बाणों द्वारा कंठ के मूल भाग में गहरा आघात लगने से अत्यंत घायल होकर समर में स्थित महाबाहु वीर प्रद्युम्न उस समय रथ पर मूर्छित हो गए। महाराज रुक्मणी नंदन प्रद्युम्न को घायल करके शालव बड़े जोर जोर से सिंहनाद करने लगा। उसकी आवाज से वहां की सारी पृथ्वी गूंज उठी। भारत मेरे पुत्र के मूर्छित हो जाने पर भी शालव ने उस पर और भी बहुत से दुर्धर्ष बाण शीघ्रता पूर्वक छोड़े। कौरव श्रेष्ठ इस प्रकार बहुत से बाणों से आहत होने के कारण प्रद्युम्न उस रणांगण में मूर्छित एवं निश्चेष्ट हो गए। इस अध्याय में ऐसे हर एक अस्त्र का वर्णन हुआ है जो शायद आज के काल में भी हम केवल सोच ही पाते हैं। इतना महान था वह हमारा देश। आगे जानते हैं क्या हुआ अगले अध्याय में। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।